गुरूर ब्रम्मा गुरूर विष्णु गुरूर देवो महेश्वरा गुरूर साक्षात्परा प्रम्मा तस्मै श्री गुरवे नमा आजा पनी कारेकरम जागरण मा यो भी नस्चर मैंकूँ आजा मोन कुजन सक्ती हो तिसको चर्चागर्ण आउनु मति चांजू उन दा बिगत्मा पनी मोन थाको बारेमा धेरेई बुली सके गुछू आजा अली फरक्र भिन्न धंग मैंटा सुसान काइन ले उटा किताब लेखे किछिन क्वाइट दा पावर अफ इंट्रवर्ट असाद्य सुन्दर लाएगे मला ये तो पुस्तक साइद नियुएक टाइम्स को बेस्ट सेलर हरुमा देखे उटा पुस्तक हो अंतर मुखी बेक्तित्त को बारेमा चर्चा गरे किछिन उन्नेत्यस्मा दोईटा प्रविर्थी होंचे मान्से को ये उटा अंतर मुखी और और खो बईर मुखी प्रविर्थी होयो सुभाव हों प्रविर्थी में सुभाव मां परिवर्तन अत्यदिक कठिन भी से वस्तु हो मित्रा तरा अस्समबसे होई ना भोवतिक्र आध्यात्मिक प्रगर्थी गर्दू छे भने बईर मुखी प्रबिर्ती को बेक्ति ले भंदा, अंतर मुखी प्रबिर्ती को बेक्ति ले चुपचा आप छीटो गर्न सक्छा प्रभिर्ति रश्वभाव बईर्मखी होदा वो अनाभसेक समंद बनाई रागशा अनाभसेक बगबग गरी रहंचा बुली रहंच अनेक अनाभसेक क्रियाकलाफर बाठ उर्जा को इसकलन गरी रागशा वो छर्रा को गोली जस्तो बंद चा जिता तते छरी ने चर्रा को गोली बाठ शिकार हुन्न मित्रा तरह अंतर मुखी प्रभिर्ति को जुन बेखती हो उसलिए आपनो उर्जा लाई अनाभसेक इसकलन हुन बाठ जोगा आए रहा सम्रक्षित गरना सकता चा उत्तोब को गोली बनना सकता चा आपना सारा उर्जार लाई केंद्रीद बनाया रहा लक्षे तीर भेदित गरना सक्षेम हुन चाओ तिसकरन भोर्तिकर आध्यात्विक प्रगर्ति को लागी मोन हुनू अंतर मुखता को गुभामा प्रवेश गरना असाध्य महत्तोपुल्ण चा तरे वड़ा साब्धानी चें केचा भने नमित्रा एस्ता मोनी बेक्ती हरू अंतर मुखी बेक्ती हरू रिचन ध्यान को प्रक्रिया वड़ा गुजडून चे परचाए नतर क्यों हुन्चा बने आवस्यक अनावस्यक सब्द बिचार हरू भाव हरू भीत्र थुपरियारा ते थुपर मा पुरी न सक्छाओ बिच्षिप्त हुन सक्छाओ तो थुपरोले प्रियमित्रा हमी बन्नु संगा परिचित चाओ बन्नु को मुल्य जान्द चाओ हमरा सारा बिचार हमरा सारा बिभार बन्नु बाट निस्पा दिच्षन बन्नु को आफनो मुल्य चाओ तेसे गरी न बन्नु को परिया आफनो मुल्य चाओ रा कति पए स्थान मा कति पए भुल ल्नें बारतालाप गर्देनन, के बूलनू? भासा को प्रéक तो त्याहे होनु चाँ, जहां एक ले धेरे जाने को चां और जाने को थेने ख dziynnetto वा कम जाने को चां। दुबए वकिने भॉड़ Day तिए बोलनु को क्या आर्थ है एक जयान संत भंदसन जने भीयो वाक तत्तह स्पन्धहा जब दुई जयाना को भेट हुँचा संपर्क हुँचा तब वाक हुँचा एक लए इमा बोलनु को कुणि आर्थ हो दै लुए इकले मा बोलना थालिया बने तो बोला वन्चन मांचे सुब्बाध दूए जयाना को बीछ महोने कुलांचा पनी चन्चलता को भस्ता रहां रा न्य्म speaking पुरूब, बोलनी बेला, और बोली पसी मन्द चंचल रहान्चौँ। विए चंचल ताले अंतर ज्ञान मां बाधा उपस्तित गरता रहारा रहारा। अजेक समय मोंद रहांचन क्वाइट सुसान बंद चिन। बसन को गुपती बटे की फाइदा होंच था। प्रिणाम के होंच था। बंदा पईलो फाइदा हो निर्भी चार था। हामिलाई बुल्नों को लागी सोच बीचार गरनों पर नहोंची। मोंन मा निर्भीचार रहनों सक्षू। सामन्य तैयां बाणी को मोंन मा मन निर्भीचार नहों न सक्षू। मुख न बोले पणि मन ले बोली रहे कोन सक्षां। तरह आर्य मोन को अबस्था मा बाणी रग मन दुबय मोण रहंचन। तरह शुरुवात बाणी बाठे गुर्णु पढद्य हुन समित्रहं। मोन को औरको महत्वा मोन ले बिवाद मुक्त बनाऊचे हमिलाई बिवाद मुक्ती भनाऊना मोन भईयो भने बिवाद आफेस्तान दाऊंच प्राचिन कथा हमिले साने देखे सुनियाएका चों कि योटा घर मां पतिर पत्न को बीच खुब कलह बिवाद भाई रन्थियाँ एक दिन स्रिमती वक्क भाईरा सादू कहां जान्चिन रब्बिन्ती विशाउंचिन सादू बाबा के गरते होला मर मेरा स्रिमान को बीच प्राया बिवाद भाईरांच सादू ले एक बोतल कुने रंगिन्द रस दिदई भने ती महिलालाए कि बिवाद उठन लागे भने योँआ उसे दी मुख मा हालनो और तबसमा न थोकनो तबसमा बिवाद सान्ता होलाई न हस सादू भाबा भने रंगिन्द रस को बोतल लियरा घर गया इन स्रिमती प्रयोक सुरुआए एक हपतमे स्रिमती उपहार लियर सादू भाबा कमो पुगिन सादु भाबा सादु भाबा अच्छा मैं भो हामरो घर कु बिवाद सांत भल टुण्यो अद्बुत रही चे योँ सती सिद्धी प्रदत रही चे योँ सती धन्य सादु भाबा हजुर का अनुकम्पा सादु भाबले हांस्ते बने मेरा अनुकंपा सनुकंपा केई बनी होई ना यो बिसार हाले को सुद्ध पानी हो तरीक आले गरदा बिवाद सांतव हो बिवाद उत्पन्न होदा एक थरी छुप लागी दियो भरे बिवाद में ब्रिद्ध होना पाऊँ दाई ना अनि कला आपे सांत भई आल चानी एह हो तरीक हा महिला ले कुर बुजिन रे मुस्कराईन मात्रा मोन को दोसरो लाब बिवाद मुक्ति के सर्चा करें अनि मोन को तेसरो लाब साई अहम मुक्ति न बोलदा अहांकार ले टाव को उठावनी मोका पाऊँ देने मित्रा बोलदा अहांकार बड़देई जान्च बोलनू योटा अहम ब्रिद्ध को जाग हो औरि मो रामरो बोलना सक्षू यो भावनाले पनि अहम लाई जन्वाई रहेगो उन्च भावनाले पनि म सस्कृत जान्दशो म हिंदी जान्दशो नेपाली जान्दशो प्राक्रित जान्दशो बाँशा बुल्न को विचार आज्पक गुर्ण को माध्यम बने से दशुन जो का आजम मुल्न फाइदा हो سत्य को शुरक्षियान्ट अब्याक्रेत। इधर बाटा सत्य सुरक्षित बनना जांच। धेरे बोलने बाटा जूठोपन ले आक्रमन गरने संभावना रहांच। धेरे बोलने बेगती जूठों नो बोली कन्दा रहना सक्दाइना। अनि वड़ा जूठों ले लुखाउनों के लागे और उथोप्रे जूठों माती जूठों बोल देई जांच। तसक्ण सत्य रक्ष्या को लागे कम बोलनू अपरी हारियाच। हो हामिले थास पक्केई पनी। सामण्य मानिसलाई बोलनू पर से विभारबा बोलने ही पर से नोबुलीकन काम चल देना, जीमन चर्याने चल देना, तर सम्यक बानी साधना को पत्मा अनिवारिये हिस्सा हो, यू मेरो अनुभुती प्रिमित्रा। ये दिया आंतरिक र भोर्तिक उचाहले प्राप्त गोर्णू छभाने, अईले देखी न यू जागरन सुनी रहेको प जीमन को हिस्सा बनावने चो, अक्षेर को कई दिच्छ है होताई ना, जिसकान होस्त प्रवग बोलने चो, होस्त प्रवग साधाने को साथ बोलने पनी मौन नहीं हो, कुमारी पन नहीं हो, हरेक बानी मा अड़ू को अचेतन परिवतन को छेमता लुके कोंचा, अक्षेर मा अहिवर सब्दमा बाणि मा तो सियमता लोुके कोंचा, जसकारन हमी प्रवग चकले, वह लेक कले, कोभी हरूले, जे पायते बोलनों हो दैना, जे पायते लेकनों हो दैना, सश्टो लोक प्रियता हको लागे, असलिर हरकत गर नो हो दैना, हलका बने रा, ता Bijलका मचवने किसी का दिल अगर जीतना तुम कहोतो, मिठा मिठा बोलो, बोली में मिस्त्री घोलो, गीतली पन्ते सेवांचा, मिठु बोलो, मदुरो बोलो, इड़ा संस्कृत्म भनाई चारी, सत्यम बुरियात, प्रियम बुरियात, न बुरियात, सत्यम अप्रियम, सत्य बोलनु, प्रिय बाणी को उच्छारन गरनू तर सत्य भायपनी अप्रिय चाही न बोलनू आजलायते ने अध्यात्मी को अनुशन्धान करता आत्मिय मित्रा जनारदन जियो लाई कृत्यकता र लक्षमी जियो लाई धन्याद अरपन गर दै आजोकौ लागी भने कारिकरम जागरन बाठा योवी नुस सर्मा बिदाचाहां स बिदापाउं प्रणाम। झाल झाल